बात को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज जो आपके घर में हैं, वो है तेल, तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं, लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल, तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सी सिधा सिधा तेल उसमें कुछ नहीं मिलाया मतलब नौन रिफाइंड तेल तो बागभट जी का निवेदन है कि आप तेल शुद्ध खाईए माने रिफाइंड तेल मत खाईए डबल रिफाइंड तेल मत खाईए अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यही हिरदेगारत नहीं आएगा वगरा वगरा यह जो रिफाइंड तेल है मैंने इनको देखा है कैसे रिफाइंड किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को रिफाइंड करने में 6-7 केमिकल इस्तेमाल होते हैं और डबल केमिकल तेल को रिफाइंड नहीं कर सकता भगवान का बनाया हुमा ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और गैनिक जितने भी केमिकल तेल को साफ करने के लिए उपियोग किये जाते हैं वो सब इन और गैनिक हैं और इन और गैनिक केमिकल ही द आगनी केमिकल्स जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैडा कर देए इसलिए रिफाइंड टेल डबल रिफाइंड तेल गलती से भी मत खो ज़एंगे अब आपके मन में दो प्रश्ण आएंगे तुरंग, कि शुद्ध तेल में तो बास बहुत आती है हाँ, सीधा प्रश्ण दूसरा प्रश्ण आएगा जी, शुद्ध तेल बहुत चिपचिपा होता हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है, वो उसका सबसे महत्वण घटक है और जैसे ही तेल में से ये चिपचिपापन निकाला, तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है, बास वो उसका protein content है दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो protein सबसे ज़ादा है वो तेलों में है चार-पांच तरह के protein है सभी तेलों में अब बास निकाल दिया तो protein निकल गया और चिप-चिपापन निकाल दिया तो उसका जो fatty acid है वो गायब अब ये दोनों ही चीज़े गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जी ने सूत्र लिखा कि जिन्दगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा रोग वात के ही है सबसे ज़्यादा रोग ये घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड़ियों में दर्द ये बात के तो रोग है ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक ब्रेन का डेमेज हो जाना सबसे खतरनाक बात का रोग है पैरलिसिस फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड तेल कब से आए आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड तेल क्या होता है ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड तेल कुछ कमपनिया निकली इस देश में कुछ विदेशों से आई, कुछ हिंदुस्तानी कमपनिया दोनों ने मिलकर रिफाइंड तेल का चक्कर चलाया रिफाइंड तेल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है अब ये बहुत अच्छा उन्होंने कहा किसी ने माना नहीं तो डॉक्टरों से कहलवाया बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से कहलवाया इन डॉक्टरों के साथ मैंने जब वारताइं करना शुरू किया खासकर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय ये प्रेस्क्रिप्शन के साथ कहना नहीं भूलते कि तेल सफोला का ही खाना या तेल ये ही खाना तो मैंने का डॉक्टर साहब सफूला से आपका क्या रिष्टा है ये क्यों नहीं कहते तेल तिल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल नारियल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल मुंगफली का ही खाना ये सफूला कहां से आ गया तो वो डॉक्टर तो नहीं बताते लेकिन उनकी पत्नियां बताती हैं कि वो सफोला वाला आता है ना तो डॉक्टर साहब को कभी रेफ्रिज रेटर दे जाता है कभी टेलिविजन दे जाता है कभी डॉक्टर साहब और मुझे मिला के नेपाल की यात्रा करा देता है कभी हमारे बच्चों के साथ हमको अफरीका की सफारी दिखा देता है तो ये है चक्कर सारा कि एक तरह से किक बैक डॉक्टर साथ को प्रत्यक्ष और परोख शुरूप से मिल रही है इसलिए डॉक्टर साथ बार बार कह रहे हैं कि सफोला का तेल खाना अब ये सफोला का तेल हमने लेकर टेस्ट किया लेबरेटरी में सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है वो टेस्ट किया लेबरेटरी में दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ कि बात तो ये गहरी है इस पे काम करके देखना चाहिए तो वो डॉक्टरों ने जो कुछ भी निकाल के दिया है रिसर्च के रूप में है तो बहुत मोटा हिस्सा अगर बात करूँ तो बहुत दिन भी जाएंगे उसका निशकरश एक वाक्य में बता देता हूँ कि तेल में जैसे ही आप बास को निकालेंगे और उसका चिपचिपापन हटाएंगे वो तेल ही नहीं रहता तेल के सारे महतुपून घटक निकल जाते हैं और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता डबल रिफाइंड तो बिलकुल छूच है कुछ है ही नहीं उसमें और आप उसको खा रहे हैं तो तेल के माद्धियम से शरीर को जो कुछ चाहिए वो मिलता नहीं आप बोलेंगे जी तेल के माध्यम से हमारे शरीर को क्या मिलता है मैं बार बार एक शब्द पे आपको ध्यान लाया HDL High Density Lipoprotein ये तेलों मैंसे ही आता है आपके शरीर में वैसे तो ये लीवर में बनता है लेकिन तेल खाएं तब खाएंगे नहीं तो बनेगा नहीं है तो शुद तेल आप खाएं तो आपके लीवर की मदद से HDL आपके शरीर में बहतरी निस्थती में रहे और ये HDL ही है जो आज की रिसर्च बताती है जो वात को कंट्रोल कर सकता है HDL ही है तो आधुनिक विज्ञान का ये HDL और साड़े तीन हजार साल पहले के विज्ञान बागवट चकित्सा का तेल ये दोनों एक ही चीज़े है तो आप शुद तेल खाएं तो HDL अच्छा रहे HDL अच्छा रहे जिन्दगी में हर्टटेक आने की कोई संभावना ने आप निसंकोच अपना जीवन बिताईए फिर एक और महत्तु की बात हमने हमारे कुछ दोस्त लोग है इस अभियान में जुड़े हुए उनके उपर एक्सपरिमेंट किये खासकर 36 गड़ में हमारे कुछ मित्र है मैंने का भाई आप ऐसा करो चिकित्सा करनी है तो बाग भटकी करो हाँ ठीक करेंगे तुम डॉक्टर बन कर दो हाँ बन कर देंगे तो ऐसे हमने कुछ हमारे दोस्त इकठे किये जिनको बहुत ज़्यादा समस्या है कॉलेस्टरॉल की बहुत ज़्यादा समस्या है ट्राइगलिस्राइट की बहुत ज़्यादा समस्या है हाई बीपी की ऐसे कुछ लोग एकठे किये और 36 गड़ में ये इसलिए किया कि 36 गड़ भारत में ऐसा एक राज्य है और ये लगबग हम तीन साड़े तीन साल से कर रहे है अभी भी ये चालू है हमारा काम बंद नहीं हुआ है तो वहां हमने जिन जिन लोगों को शुद तेल पर लाया उनका ये बंद करा दिया रिफाइंड और डबल रिफाइंड और शुद तेल पर वो आते गए अभी उनकी इस्ति ये है कि जब हम उनको डॉक्टर को दिखाते हैं और पुरानी रिपोर्ट लेके जाते हैं कि देखो तीन साल पहले इनकी ये रिपोर्ट थी कॉलेस्टरॉल इतना ट्राइगलिसराइड इतना ये इतना ये इतना तो डॉक्टर कहता ये रिपोर्ट में तो आठ दिन के ज़्यादा जिन्दा नहीं रहना चाहिए हर्कटेक आना ही चाहिए और मरना ही चाहिए लेकिन आप बचे कैसे हैं तो अब रिपोर्ट ये देख लो आज की रिपोर्ट उनको दिखाते हैं तो वो कहते हैं कि मिरेकल है ये, मिरेकल कुछ नहीं है, चमतकार कुछ नहीं, बस एक ही है कि शुद्ध तेल खाया उन्होंने, और जो तेल के घटक होते हैं, वो भरपूर मातरा में उनके शरीर को मिले, इसलिए उनके ट्राइगलिसरा नहीं हुई थी, वो पूरी तरह से खतम हुई, और अब इतना काम करने के बाद मुझे ये कॉन्फिडेंस हो गया है कि उन में से दो हमारे कारे करता तो ऐसे हैं जिनको हर्ट में भयंकर ब्लॉकेज थे, अभी चेक कराएंगे तो वो ब्लॉकेज भी नहीं मिलेंगे, ये आ उपयोग होता था, और तेल के साथ गी का उपयोग तो और भी जादा होता था, तेल और घी एकी काटेगरी मान लेए आदुलिक विज्यान के हसाब से, वैसे आइव्वेद के हसाब से दोनों अलग काटेगरी हैं, लेकिन एक मिनट के लिए मान ले हम, कितने बार हम घी का उपयोग करते थे घरों में, शीरा बना रहे हैं, हलुआ बना रहे हैं, बिना घी के बन नहीं रहा है, दाल में घी खा रहे हैं, रोटियों पे घी खा रहे हैं, सबजियों में घी खा रहे हैं, और फिर सबजियां तेल में बना रहे हैं, आप जरा कलपना तो करिए, कितनी साल पहले के अपने परिवारों को देखें तो आपको भी पता चलेगा किसी को नहीं हुआ तो जब उतना हम तेल और घी उपयोग कर रहे थे अपने दैनिक जीवन में हमको हर्ट अटेक नहीं हो रहे थे ये पिछले दस बारे वर्षों में क्या ऐसा हो गया जो इतने हर्ट अटेक हो रहे है फरसों किसी ने मुझे कहा कि 17 साल के बच्चे ने हर्ट का उपरेशन कराया अब यहां चिन नहीं में अपोलो में या पता नहीं कहां अब 17 साल की उमर में आपको बाईपास करवाना पड़े एंजियो प्लास्टी करानी पड़े यह तो दुखद इस्थती है और यह दुखद इस्थती बहुत दिन समझने के बाद पैदा हुई है रिफाइन तेलों से डबल रिफाइन तेलों अब आपका तुरंत अगला प्रशन आएगा जी चिन नहीं मिलता नहीं दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जो कहीं ना मिले अर्थशास्तर ये कहता है कि आप डिमांड खड़ी करो हर चीज की सप्लाई होती है जब रिफाइन और डबल रिफाइन तेल बिख सकता है तो शुद तेल भी यहीं मिलेगा आप जितने लोग यहां बैठे हैं अगर आप ही आज संकल्प कर लें कि हम तो शुद तेल ही खाएंगे कल से देखना बहुत सारी यहां आईल मिले लग जाएंगे तेल निकालने वाली मिले लग जाएंगे और अब घानी लगाना बहुत ही आसान है पहले एक जमाना था घानी भी लगा सकते हैं वो तो 18-20,000 की ही आती है बैल से चलने वाली घानी वो अब महंगी नहीं रह गई है और बहुत आसानी से तेल निकल आता है तो इसलिए आप तेल शुद की तरफ बढ़ जाईए और मैं आपको जो रिसर्च कहती है वो कह रहा हूं कि जिस तेल में चिपचिपापन जितना ज़्यादा होगा वो आपके लिए उतना ही उपयोगी है जिस तेल में बास जितनी ज़्यादा होगी वो उतनी ही उपयोगी है सरसों के तेल के बारे में सारे डॉक्टर्स All India Institute के जो रिसर्च कर चुके हैं वो ये कहते हैं सरसों के तेल का डबबा म जुरू होई जाएगी वो कहते हैं वो उसके शुद्धता की गारंटी है तो आप इसको अपने जीवन में ध्यान रखें वात के रोगों को जीवन भर चुकित्सा करनी है तो तेल की मदद से ही सबसे ज़्यादा उपयोगी है